Hello everyone, tikles academy YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। आज के वीडियो में हम एक न्यू टॉपिक स्टार्ट करेंगे। टॉपिक का नाम है LAW OF PARALLELOGRAM और आज हम इसके सभी फार्मूलेज और कुछ बेसिक पॉइंट स्टडी करेंगे। तो LAW OF PARALLELOGRAM स्टडी करते समय आपको सबसे पहले ये पता होना चाहिए कि ये LAW OF PARALLELOGRAM का यूज क्या है और इससे क्या फाइंड आउट किया जाता है। तो ऐसे में आप यहां देखिए, यहां पे हमने दो फोर्सेस लिए हैं, एक है फोर्स P जो कि हॉरिजॉन्टल है और दूसरा है फोर्स Q जो कि इंक्लाइन है। ये दोनों के बीच में एंगल है थीटा और ये दोनों का वे ऑफ एक्शन क्या है, देखो force P is acting away from the point और फोर्स Q ये भी acting away from the point. यहां पे एक पॉइंट है, ये पॉइंट को हम कहेंगे पॉइंट A, ठीक है। तो ये दोनों फोर्सेस जो है वो एक सिंगल पॉइंट से पास हो रहे हैं। It means it is a coplanar concurrent force system, क्योंकि कॉन्करेंट force system का डेफिनेशन यही है, when all the forces passing through a single point then that force system is called as a concurrent force system. ऐसे में वहां पे दो फोर्सेस भी हो सकते हैं, तीन फोर्सेस भी हो सकते हैं, चार भी हो सकते हैं, नंबर ऑफ हो सकते हैं, ठीक है। यहां पे सिर्फ दो फोर्सेस है जो एक सिंगल पॉइंट से पास हो रहे हैं। It means they are the concurrent forces. और अगर आपको ये दोनों कॉन्करेंट फोर्सेस का resultant अगर फाइंड आउट करना है तो resultant फाइंड आउट करने के लिए आप LAW OF PARALLELOGRAM का यूज करते हैं, ठीक है। तो समझ गए, LAW OF PARALLELOGRAM का यूज करके आप आसानी से यहां पे resultant फाइंड आउट कर सकते हैं। लेकिन ये LAW OF PARALLELOGRAM का यहां पे कुछ लिमिटेशंस है। क्या लिमिटेशंस है वो आप समझ लो। तो यहां पे जैसा कि हमने बताया, यहां पे सिर्फ दो फोर्सेस है। अगर मान लो यहां पे तीन फोर्सेस होते, जैसे देखो उसका डायग्राम आपको बता देते हैं। देखिए इस तरह से ये एक P, ये force Q and force R, यहां पे तीन फोर्सेस है। यहां पे एंगल है मान लो थीटा वन, यहां पे एंगल है मान लो थीटा टू, तो यहां पे तीन फोर्सेस है। अगर चार होते या अगर पांच होते या अगर नंबर ऑफ होते तो ऐसे में यहां पे आप LAW OF PARALLELOGRAM यूज कर नहीं सकते। LAW OF PARALLELOGRAM वहीं पे यूज होता है जहां पे दो कॉन्करेंट फोर्सेस है और दोनों का डायरेक्शन सेम है। तो ये LAW OF PARALLELOGRAM का एक लिमिटेशन है, ठीक है। मोर देन टू फोर्सेस है तो फिर आप LAW OF PARALLELOGRAM यूज कर नहीं सकते। फिर यहां पे आपको दूसरा मेथड यूज करना होता है to find the resultant. Law of parallelogram से भी resultant मिलता है और दूसरे मेथड से भी resultant मिलता है। दूसरा मेथड कौन सा है, तो जो दूसरा मेथड है वो मेथड का नाम है method of resolution and composition. आप वो मेथड का यूज करके आसानी से यहां पे resultant फाइंड आउट कर सकते हैं। वहां पे कोई लिमिटेशन नहीं है, वहां पे तीन फोर्सेस भी हो सकते हैं, चार भी हो सकते हैं, पचास भी हो सकते हैं। नंबर ऑफ फोर्सेस है तो आप आसानी से method of resolution and composition ये मेथड का यूज करके resultant फाइंड आउट कर सकते हैं यहां पे। लेकिन अगर कहीं दो फोर्सेस है, दोनों का डायरेक्शन सेम है और दोनों कॉन्करेंट है, दोनों के बीच में एंगल थीटा है, तो फिर ऐसे में आप यहाँ पे LAW OF PARALLELOGRAM का यूज करके resultant आसानी से निकाल सकते हैं। ठीक है, समझ गए? तो आपको ये समझ में आ गया होगा कि LAW OF PARALLELOGRAM कहाँ यूज करते हैं और क्यों यूज करते हैं। चलो एक काम करते हैं, ये LAW OF PARALLELOGRAM का जो फार्मूला है उसका प्रूफ वो स्टडी करने के पहले इसका स्टेटमेंट क्या होता है वो बता देते हैं, क्योंकि एग्जाम में जब स्टेटमेंट लिखने की बारी आती है तो आपको थ्योरेटिकल स्टेटमेंट लिखना पड़ता है, उसके ऊपर मार्क्स होते हैं और इसका प्रूफ भी हमें स्टडी करना है। चलो देखते हैं इसका स्टेटमेंट। तो इसका स्टेटमेंट आपके सामने है। It states that if two forces acting at and away from the point be represented in magnitude and direction by the two adjacent sides of a parallelogram, then the diagonal of the parallelogram passing through the point of intersection of the two forces represents the resultant in magnitude and direction. तो ये है LAW OF PARALLELOGRAM का स्टेटमेंट। अगर एग्जाम में LAW OF PARALLELOGRAM का स्टेटमेंट लिखने के लिए आता है तो ये पूरा वर्ड टू वर्ड आपको स्टेटमेंट लिखना चाहिए और इसके साथ में एक डायग्राम भी ड्रॉ करना है। लेकिन ये जो पूरा स्टेटमेंट अभी जो हमने पढ़ा है, ये जो आपके सामने स्टेटमेंट है, ये स्टेटमेंट का मतलब क्या है, चलो वो हम आपको अब समझा के देते हैं। उसके लिए ये जो डायग्राम है, चलो ये जो, आ, जो हमने पहले आपको डायग्राम बताए थे उसके थ्रू हम आपको समझाएँगे कि स्टेटमेंट में क्या लिखा था और इसका मीनिंग क्या है। देखो यहाँ पे जैसा हमने कहा कि दो फोर्सेस है, फोर्स P एंड Q, और इनके बीच में एंगल है थीटा और ये दोनों फोर्सेस पॉइंट A से पास हो रहे। तो अगर यहाँ पे LAW OF PARALLELOGRAM अप्लाई करना है तो ऐसे में यहाँ पे एक पैरेललोग्राम क्रिएट करना होता है। पैरेललोग्राम क्या होता है? पैरेललोग्राम वो पॉलीगॉन होता है जिसमें opposite sides parallel to each other होते हैं। ठीक है, तो ऐसे में यहाँ पे पैरेललोग्राम क्रिएट करना है। कैसे क्रिएट करेंगे, देखिए काफी आसान है। हम क्या करेंगे, ये फोर्स P को एग्जैक्टली पैरेलल, फोर्स P को पैरेलल आपको क्या करना है, Q से एक लाइन ड्रॉ करना है। ये देखो हमने क्या किया, स्केल ले लिए और ये फोर्स P को पैरेलल हम यहाँ पे Q से जो है एक ऐसा लाइन ड्रॉ कर लेंगे हॉरिजॉन्टल, फोर्स P को एग्जैक्टली वो पैरेलल रहेगा। ये देखिए इस तरह से। इसके बाद क्या करेंगे, ये जो फोर्स Q है, ये फोर्स Q को एग्जैक्टली पैरेलल हम यहाँ पे स्केल लेंगे और ये फोर्स P से हम एक लाइन ड्रॉ करेंगे। ये देखिए इस तरह से फोर्स Q को एग्जैक्टली पैरेलल हमने ये P से लाइन ड्रॉ की है और ऐसे में ये दोनों लाइंस कहां पे इंटरसेक्ट हुए चेक करो तो देखो दोनों यहां पे इंटरसेक्ट हो गए। वो जो क्रॉस सेक्शन पॉइंट है वो क्रॉस सेक्शन पॉइंट आप ए को ज्वाइन करेंगे, ये जो पॉइंट ए है उसको ज्वाइन करेंगे तो वो डायगोनल रहेगा। चलो ये पहले ड्रॉ कर लेते हैं। तो ये देखिए हमने क्रॉस सेक्शन पॉइंट को ए से ज्वाइन कर लिया है और ये जो हमने लाइन बनाया है ये अब डायगोनल है, ये पैरेललोग्राम का डायगोनल है और इसी के अलोंग resultant रहेगा। तो यहाँ पे जो हमने स्टेटमेंट कहा था उसका कहना यह है कि अगर फोर्स P है, फोर्स Q है, इनके बीच में अगर एंगल है थीटा, तो ऐसे में फोर्स P को पैरेलल Q से लाइन ड्रॉ करने पर या फोर्स Q को पैरेलल P से लाइन ड्रॉ करने पर दोनों लाइंस जहां पे इंटरसेक्ट होते हैं वो इंटरसेक्टिंग पॉइंट को अगर आप A को ज्वाइन करेंगे तो ये जो डायगोनल रहेगा ये डायगोनल के अलोंग resultant रहेगा। और वही वह स्टेटमेंट में लिखा है, ये जो resultant है ये resultant अभी आपको इंक्लाइन दिख रहा है, ये resultant का एंगल हमने यहां ले लिया है हॉरिजॉन्टल के साथ अल्फा। अब आपको क्या करना है, अब आपको ये resultant का फार्मूला यहां पे प्रूफ करना है और अल्फा का वैल्यू क्या होता है वो हमें यहां प्रूफ करना है। सबसे पहले हम एक काम करते हैं, ये जो ऊपर क्रॉस सेक्शन पॉइंट है हम इसको नाम दे देंगे पॉइंट बी, ठीक है, यहां पे पॉइंट ए, ऊपर में पॉइंट बी। अब resultant का यहां पे फार्मूला क्या रहेगा, चलो फार्मूला हम यहां पे प्रूफ करते हैं। फार्मूला प्रूफ करने के लिए एक काम करेंगे, यहां पे एक राइट एंगल ट्रायंगल क्रिएट करेंगे। राइट एंगल ट्रायंगल कैसे क्रिएट करेंगे, ये जो फोर्स पी है, फोर्स पी को थोड़ा सा आगे एक्सटेंड करेंगे। ये देखिए फोर्स पी को हम यहाँ पे आगे एक्सटेंड किए हैं और जो ऊपर पॉइंट बी है ये पॉइंट बी से जो है हम एक वर्टिकल लाइन ड्रॉ कर लेंगे, that is perpendicular to the base line. देखो बेस लाइन के ऊपर हमने एक परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ कर लिया है। यहां देखो एक 90 डिग्री का एंगल जो है वो ये बन चुका है। ये देखिए अब आपको यहाँ पे right angle triangle clear cut दिख रहा है, ठीक है। ये जो नीचे पॉइंट है ये पॉइंट को हम कहेंगे पॉइंट सी। तो यहाँ पे राइट एंगल ट्रायंगल क्या है, A B C is the right angle triangle, ठीक है, ए बी सी। इसमें यहां से यहां तक ये क्या है, ये है फोर्स पी, ठीक है, और यहां से यहां तक ये लेंथ क्या है, तो ये लेंथ हमें नहीं पता, तो ये लेंथ हम यहां पे फाइंड आउट कर लेते हैं। अब ये लेंथ क्या है, ये भी लेंथ हमें नहीं पता, तो ये भी लेंथ हम फाइंड आउट कर लेंगे। लेकिन हमें ये right angle triangle ABC में हमें ये AB का लेंथ पता है। AB यानी AB is the resultant. देखो हमने कहा था आपको कि ये जो पैरेललोग्राम का डायगोनल है उसी के अलोंग resultant रहेगा। So AB is the resultant, it means AB यहां पे आर है, ठीक है, तो यहां पे हम लिख लेंगे that is AB side AB, side AB is the R which is the resultant. Okay, then side side AC, side AC क्या रहेगा, साइड एसी माने यहां से लेके यहां तक का साइड ये क्या रहेगा, तो वो अब हमें निकालना पड़ेगा। उसी तरह से साइड यहां पे ट्रायंगल के तीनों साइड हम निकालेंगे। ये जो हाइट है BC, side BC, side BC क्या रहेगा वो भी यहां पे हमें निकालना पड़ेगा। तो वो कैसे निकालेंगे, तो ये अब जरा आप ध्यान से समझ लो, क्योंकि अब हम यहाँ पे फार्मूला प्रूफ करने वाले हैं। ये फार्मूला प्रूफ आप अगर आपको समझ में आ गया तो एग्जाम में आपको लिखने में आसानी हो जाएंगी। एग्जाम में ये पैरेललोग्राम का स्टेटमेंट भी आता है और इसका प्रूफ भी जो फार्मूला है वो भी प्रूफ करने के लिए आता है। तो यहाँ पे ये जो ये जो फोर्स क्यू है, देखो ये फोर्स क्यू को एग्जैक्टली पैरेलल हमने ये लाइन बनाया है। देखो ये जो डॉटेड लाइन आपको दिख रही है, ये जो लाइन है ये exactly parallel to the force Q है। इसका मतलब यहां से यहां तक फोर्स क्यू है, तो यहां से यहां तक भी ये फोर्स क्यू है, क्योंकि ये उसको एग्जैक्टली पैरेलल है, तो ये हो गया फोर्स क्यू। तो हम यहां लिख लेंगे it is a Q, ये देखिए इस तरह से, ये है Q, यहाँ से यहाँ तक ये है फोर्स Q। It means ये जो साइड है, आ, ये साइड, ये जो ये जो ट्रायंगल है, छोटा वाला ट्रायंगल, देखो ये जो छोटा वाला ट्रायंगल है इसको भी हम यहाँ पे नाम दे देंगे। जस्ट अ मिनट, ये हम P यहाँ पे लिख लेंगे बिकॉज यहाँ से यहाँ तक ये फोर्स P है, ठीक है। और यहाँ से हमने जो लाइन ड्रॉ की है ये पॉइंट को हम यहाँ नाम दे देंगे, हम इसको कहेंगे पॉइंट D, ठीक है, ओके। अब ये आ, यहाँ पे BDC ये एक ट्रायंगल आपको दिख रहा है, BDC it is also a right angle triangle, ठीक है। तो ये ट्रायंगल की अगर बात करें, BDC ये ट्रायंगल है, उसमें ये जो साइड है BD, ठीक है, तो इसका ये एंगल क्या होगा, तो इसका एंगल होगा यहाँ पे थीटा। कैसे? क्योंकि यहाँ पे देखो फोर्स Q है, ये फोर्स Q का एंगल हॉरिजॉन्टल के साथ थीटा है। अगर ये एंगल थीटा है हॉरिजॉन्टली तो इसको एग्जैक्टली पैरेलल ये लाइन है, इसका भी एंगल हॉरिजॉन्टली थीटा हो जाएगा, दैट इज करस्पॉन्डिंग एंगल. क्योंकि रूल है कि आ, आपको ये पता होगा रूल कि दो पैरेलल लाइन के बीच में अगर कोई इंक्लाइंड लाइन होती है तो ये एंगल और ये एंगल सेम होता है, इस टाइप के एंगल्स को करस्पॉन्डिंग एंगल्स कहते हैं। ये आप ऐसा भी आ, हम आपको ऐसे भी बताएंगे कि दो वर्टिकल लाइन है उसके बीच में अगर ये इंक्लाइंड लाइन है तो ये एंगल और ये एंगल जो है ये सेम होता है, दैट इज करस्पॉन्डिंग एंगल, ठीक है। ये करस्पॉन्डिंग एंगल है। तो यहाँ पे हम यही बताने का प्रयास कर रहे हैं कि ये देखिए ये फोर्स क्यू को एग्जैक्टली पैरेलल ये लाइन हमने बनाए थे, ठीक है। तो ये दोनों के लिए, ये दोनों का, ये देखो फोर्स क्यू का यहाँ पे एंगल थीटा है तो यहाँ पे भी इसका एंगल थीटा ही होगा, दैट इज करस्पॉन्डिंग एंगल. वो हमने थीटा वहां पे शो क्यों किए, क्योंकि ये जो ट्रायंगल है, देखो ये जो ट्रायंगल है बीडीसी ट्रायंगल, ये ट्रायंगल में हमें उसका हाइट और उसका बेस पता करना है। अब इसका हाइट और बेस पता करना काफी सिंपल है, यहां पे आपको ट्रिग्नोमेट्रिक फार्मूला यूज करना पड़ेगा। ये जो एंगल थीटा है, ये थीटा के लिए ये हो गया अपोजिट साइड, कौन सा, देखो ये थीटा के लिए ये जो सामने वाला साइड है ये है अपोजिट साइड, और उसको लग के ये जो नीचे साइड है ये है एडजेसेंट साइड। देखो यहां पे लिख लेते हैं, ये है अपोजिट साइड और ये है दैट इज एडजेसेंट साइड. ये देखिए ये है अपोजिट साइड, ये है एडजेसेंट साइड। तो अगर ये अपोजिट है, ये एडजेसेंट है, तो हाइपोटेनस क्या है, हाइपोटेनस है क्यू। तो यहां पे आपको यहां पे साइन थीटा और कॉस थीटा का फार्मूला अप्लाई करना पड़ेगा। तो फार्मूला क्या है, चलो यहां पे वो लिख के देते हैं। साइन थीटा का फार्मूला क्या होता है, साइन थीटा का स्टैंडर्ड फार्मूला होता है that is opposite by hypotenuse, ठीक है। जस्ट अ मिनट, यहां पे थोड़ा सा लिखने के लिए यहां जगह रखते हैं। तो यहां पे साइन थीटा का फार्मूला हम यहां अप्लाई करेंगे। साइन थीटा का स्टैंडर्ड फार्मूला होता है opposite side by hypotenuse side. तो साइन थीटा का फार्मूला देखो, ये अपोजिट साइड, देखो ये अपोजिट साइड और ये हाइपोटेनियस साइड, ठीक है। तो यहां पे हम लिख लेंगे opposite side by hypotenuse side. Hypotenuse side क्या है, क्यू, तो यहां पे हम लिख लेंगे क्यू।
सो यहाँ पे अपोजिट साइड का लेंथ हमें पता चल जाएगा। अपोजिट साइड हो गया that is Q sine of theta. देखिए इस तरह से क्यू साइन थीटा, इसका मतलब ये लेंथ क्या हो गया, ये लेंथ हो गया क्यू साइन थीटा, ठीक है। ये दोनों को मल्टीप्लाई किए तो ऐसा हो गया। तो इस तरह से ये हमें अपोजिट साइड पता चल गई। अपोजिट साइड कितनी पता चली, that is Q sine of theta. इसका मतलब ये लेंथ हम यहां लिख लेंगे, ये लेंथ है that is Q sine of theta, okay. और अब हमें ये एडजेसेंट साइड, ये जो बेस है सी डी, हमें इसका लेंथ चाहिए, तो ये क्या होगा, तो वो हो जाएगा क्यू कॉस ऑफ थीटा। इसमें साइन थीटा लगा तो इसमें कॉस थीटा लगेगा, क्योंकि इसमें यहाँ पे ये एडजेसेंट साइड है। चलो ये भी ये भी आपको प्रूफ करा के देते हैं। तो ये देखिए प्रूफ यहाँ पे लिख रहे हैं, कॉस थीटा का फार्मूला अप्लाई करो, तो यहाँ पे कॉस थीटा का फार्मूला क्या हो जाएगा, that is adjacent side by hypotenuse side. Hypotenuse again Q है, ठीक है, adjacent by hypotenuse, hypotenuse Q है तो यहाँ पे क्यू पुट करो, वो हमने किए। So therefore adjacent side is equal to Q cos of theta. तो फाइनली हमने यहाँ पे एडजेसेंट साइड पता कर लिए, ये क्या मिला है, that is Q cos of theta. इसका मतलब ये है कि ये लेंथ क्या है, तो ये लेंथ है क्यू कॉस ऑफ थीटा। तो ये हम यहां लिख लेंगे, it is a Q cos of theta. अब इसका फायदा क्या होगा, फायदा चलो अब resultant का फार्मूला प्रूफ करने में होगा। चलो इसको सिस्टमेटिकली यहां पे लिख लेते हैं। यहां पे हम ऐसा लिखेंगे, इन ट्रायंगल ए बी सी, देखो ट्रायंगल ए बी सी में कौन सा ट्रायंगल है, ए बी सी, ये देखिए ये ट्रायंगल ए बी सी है, इसका बेस, इसका हाइट और इसका हाइपोटेनियस, ये सब कुछ हम यहां पे लिख लेंगे। In triangle A B C side A B, side A B क्या है वो हमें लिखना है, साइड बी सी क्या है वो हमें लिखना है, थोड़ी देर पहले हमने जो लिखे थे वही है। साइड ए सी क्या है वो हमें यहां लिखना है, ठीक है, क्योंकि हमें इसमें अब पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई करना है, इसीलिए तीनों साइड का लेंथ पता होना चाहिए। तो साइड ए बी क्या है, side A B is the R, that is resultant. देखो साइड ए बी क्या है, resultant, जो कि पैरेललोग्राम का डायगोनल है, वो हमने यहां लिख लिए। उसके बाद side B C, side B C माने ये हाइट, देखो ये हाइट क्या है, तो ये हाइट हमने प्रूफ किया है क्यू साइन थीटा, तो यहां पे हम लिख लेंगे क्यू साइन ऑफ थीटा, ठीक है। और अब है base, that is side AC, देखो ये ट्रायंगल का बेस साइड एसी, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। तो यहां से लेके यहां तक का लेंथ क्या होगा, तो इसमें दो पार्ट आ गए, ए से लेके डी तक ये पहला पार्ट और डी से लेके सी तक दूसरा पार्ट, इसका मतलब ये एडी प्लस डीसी, तो यहां पे हम लिख लेंगे एडी प्लस डीसी। तो एडी का लेंथ क्या है, एडी, एडी यानी फोर्स पी है, देखो यहां से यहां तक फोर्स पी है, तो हम लिख लेंगे पी प्लस डीसी यानी यहां से यहां तक, तो ये क्या है, ये हमने प्रूफ किए हैं क्यू कॉस थीटा, तो यहां पे हम लिख लेंगे क्यू कॉस ऑफ थीटा। इस तरह से फाइनली हमने ट्रायंगल एबीसी के तीनों साइड का लेंथ पता कर लिए। ये पहला साइड का लेंथ, ये दूसरे साइड का लेंथ और ये तीसरे साइड का लेंथ। और अब ट्रायंगल एबीसी में पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई करो। चलो पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई करके resultant का जो फार्मूला है वो हम यहां प्रूफ करने वाले हैं। तो यहां हम लिखेंगे in triangle ABC, In triangle ABC by Pythagoras theorem. सबसे पहले हम पाइथागोरस थ्योरम का फार्मूला लिख लेंगे। तो यहाँ पे फार्मूला ऐसा है, that is hypotenuse side का square equal to opposite side का स्क्वायर प्लस एडजेसेंट साइड का स्क्वायर। ये देखिए, ये है दैट इज पाइथागोरस थ्योरम का स्टैंडर्ड फार्मूला हमने यहाँ लिख लिए, hypotenuse square equal to opposite square plus adjacent square, ठीक है। और अब यहाँ पे साइड एबीसी के फॉर्म में यहाँ पे uh, लिख लो तो देखो क्या होगा। हाइपोटेनियस क्या है, ट्रायंगल का हाइपोटेनियस है ए बी, तो यहाँ पे हम लिख लेंगे that is A B square, ठीक है, इक्वल टू अपोजिट साइड क्या है, ट्रायंगल एबीसी में अपोजिट साइड है ये वाला, दैट इज बी सी, तो ये हम लिख लेंगे बी सी इसका स्क्वायर प्लस एडजेसेंट साइड क्या है, तो ये है पूरा का पूरा एडजेसेंट, वो क्या है ए सी, तो इसका मतलब यहाँ पे हम लिख लेंगे ए सी का स्क्वायर इस तरह से। और अब सभी का वैल्यू पुट करो, सभी का वैल्यू हमने यहाँ लिख के रखा है, देखो ए बी का वैल्यू आर है तो यहाँ पे लिख लो ए बी स्क्वायर यानी R square equal to B C, देखो बी सी यानी क्या है क्यू साइन थीटा, तो यहाँ लिख लो क्यू साइन ऑफ थीटा, ठीक है, और इसका स्क्वायर कर लो तो whole square plus A C, A C यानी ये देखो ए सी हमने ये प्रूफ किया है P plus Q cos theta, तो इसको ब्रैकेट में लिखो P plus Q cos of theta का होल स्क्वायर। ये देखिए इस तरह से हमने सभी का वैल्यू पुट कर लिए, जो वैल्यू हमने यहाँ निकाले थे ना वही। अब बस यहाँ पे इसको सॉल्व करो, तो ये कैसे सॉल्व होगा, तो देखो यहाँ से हम स्टार्ट करते हैं, आर स्क्वायर इक्वल टू, यहाँ पे इसका स्क्वायर कर लो तो ये हो जाएगा Q square into sine square theta, okay. और यहाँ पे a plus b whole square का फार्मूला अप्लाई करो, तो ये हम लिखेंगे p square plus two p q cos of theta, ठीक है, plus Q square cos square theta. ये देखिए इस तरह से, ठीक है। हमने क्या किया, इसमें a plus b whole square का फार्मूला अप्लाई किए। क्या होता है formula, a plus b whole square का फार्मूला आपको बता देते हैं। फार्मूला ऐसा होता है a square plus twice a b plus b square, ये स्टैंडर्ड फार्मूला है। ये फार्मूला जो है हमने यहाँ पे अप्लाई किए, ठीक है। ये ए के प्लेस पे है, ये बी के प्लेस पे है, ठीक है। तो a square plus twice a b plus b square, तो ये देखिए ये किए पहले ए स्क्वायर, फिर ये ट्वाइस ए बी, फिर ये बी स्क्वायर, ओके, इस तरह से। अब क्या करेंगे, ये देखो ये पहला टर्म और आखिरी टर्म, ये दोनों में से क्यू स्क्वायर जो है वो कॉमन ले लो। तो देखो कॉमन लेंगे तो क्या होगा, लेफ्ट हैंड साइड में है आर स्क्वायर इक्वल टू, ये जो टर्म है पी स्क्वायर वाली ये आप यहां लिख लो, ठीक है। ये twice p q cos theta वाली टर्म यहां लिख लो, twice p q cos theta, okay. और जो पहला टर्म और आखिरी टर्म है ये वाला क्यू स्क्वायर वाला और ये वाला, इसमें से क्यू स्क्वायर कॉमन ले लो। तो ये हमने क्यू स्क्वायर यहाँ पे कॉमन ले लिए। तो यहाँ पे कॉमन लेने के बाद क्या बचा, तो यहाँ कॉमन लेने के बाद बचा साइन स्क्वायर थीटा, ठीक है, और यहाँ पे कॉमन लेने के बाद यहाँ बचा कॉस स्क्वायर थीटा, ये देखिए इस तरह से, ठीक है, कॉमन ले लिए। और अब sine square theta plus cos square theta क्या होता है, वन होता है। ये स्टैंडर्ड फार्मूला है कि sine square theta cos square theta one होता है। चलो वो भी यहाँ पे आपको लिख के देते हैं, स्टैंडर्ड फार्मूला है ये, ट्रिग्नोमेट्री में आता है, sine square theta plus cos square theta हमेशा वन होता है, ठीक है, ये रूल है। तो यहाँ पे आ जाएगा वन और जो बचेगा वो हम यहाँ पे एज it is लिख लेंगे। तो ये जो बचेगा ये हो गया R square P square plus Q square plus two P Q cos of theta. ये देखिए फार्मूला ऐसा बन गया, ये आर स्क्वायर के फॉर्म में है, पहले पी स्क्वायर का टर्म लिखे, फिर ये क्यू स्क्वायर का टर्म लिखे और ये टर्म हमने इधर लिखे। लेकिन अगर हमें सिर्फ आर फाइंड आउट करना है resultant, तो आर का फार्मूला यहाँ पे बन जाएगा। देखो यहाँ पे स्क्वायर हमें हटाना पड़ेगा, तो ये राइट हैंड साइड का पूरा अंडर रूट हो जाएगा। सो अंडर रूट ऑफ पूरा ये right hand side that is P square plus Q square plus two P Q cos of theta. ये देखिए इस तरह से ये हमने फाइनली resultant का फार्मूला प्रूफ कर लिए। हमने कहा था ना कि resultant का फार्मूला प्रूफ करना है और ये प्रूफ जो है ये एग्जाम में आता है, तो आपको जो resultant का ये जो फार्मूला है विथ प्रूफ आपको एग्जाम में ऐसा का ऐसा लिखना है। आपको ये डायग्राम ड्रॉ करना पड़ेगा। डायग्राम के नीचे आपको इस तरह से ये जो साइड्स है ट्रायंगल एबीसी में सभी साइड का लेंथ क्या है वो आपको यहाँ पे मेंशन करना पड़ेगा, ठीक है। ये जो छोटा वाला ट्रायंगल है, ये छोटे वाले ट्रायंगल में हमने अपोजिट और एडजेसेंट कैसे निकाले वो भी आपको शो करना पड़ेगा। और फिर पूरे ट्रायंगल एबीसी में पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई करके इस तरह का आपको प्रूफ शो करना पड़ेगा। तो ये हमने resultant का फार्मूला यहाँ पे प्रूफ कर लिए। लेकिन अगर आप यहाँ प्रॉपरली चेक करेंगे तो resultant आर तो हमने फाइंड आउट करने के लिए फार्मूला बता दिए, लेकिन resultant जो है वो इंक्लाइंड है। अगर resultant इंक्लाइंड है तो उसका एंगल है अल्फा टू द हॉरिजॉन्टल. अब ये अल्फा कैसे फाइंड आउट करता है वो भी आपको पता होना चाहिए। चलो अल्फा का फार्मूला आपको यहाँ बता देते हैं। तो अल्फा यानी resultant का एंगल, तो देखो अल्फा फाइंड आउट करने का फार्मूला यहाँ आ रहा है। तो अल्फा आप क्या करो, ट्रायंगल एबीसी की तरफ ध्यान दो। ये देखो ये ट्रायंगल एबीसी, ये जो ट्रायंगल एबीसी है इसमें ये अल्फा के लिए ये हो गया अपोजिट साइड, ये जो बीसी है ये हो गया अपोजिट साइड और ये हो गया एडजेसेंट साइड, ठीक है। तो ऐसे में अपोजिट एडजेसेंट में टैन का फार्मूला अप्लाई करो, तो एंगल अल्फा है तो वो हो जाएगा टैन अल्फा। यहाँ पे साइन लगा दिए, ये इसमें कॉस लगा दिए, अब बचा टैन का फार्मूला, तो टैन का फार्मूला अप्लाई करके आप आसानी से अल्फा फाइंड आउट कर सकते हैं। तो टैन अल्फा, ठीक है। तो देखो फार्मूला कैसे लगाएंगे, ये हम यहां लिख लेंगे टैन ऑफ अल्फा। क्या फार्मूला होता है, that is opposite by adjacent, ठीक है। इसका फार्मूला है टैन का फार्मूला अपोजिट बाय एडजेसेंट। तो अपोजिट साइड क्या है, तो आ, ये ट्रायंगल एबीसी में अपोजिट साइड है अल्फा के लिए बीसी, ये अपोजिट साइड है, BC opposite and AC is the adjacent. तो ये हम यहां लिख लेंगे बीसी बाय एसी, ये देखिए इस तरह से बीसी बाय एसी। अब बीसी क्या है, बीसी यानी बीसी, देखो ये साइड बीसी, ये हमने यहां प्रूफ किया है क्यू साइन थीटा, तो ये हम यहां लिख लेंगे क्यू sine of theta. देखो यहाँ पे जगह कम है इसलिए हम एक के बाजू एक ऐसा लिख रहे हैं, लेकिन आपको एग्जाम में लिखते समय एक में के ऐसा नीचे लिखना है, ठीक है। यहाँ पे जगह कम है इसलिए हम यहीं पे एडजस्ट कर रहे हैं। डिवाइडेड बाय, अब यहाँ पे क्या है, एसी, एसी यानी क्या है, तो एसी हमने ये प्रूफ किया है P plus Q cos theta, तो ये हम लिख लेंगे P plus Q cos of theta. ये देखिए इस तरह से हमने BC और AC का वैल्यू पुट कर लिए, ये BC का वैल्यू, ये AC का वैल्यू, यानी ये अपोजिट साइड, ये adjacent side. So tan alpha is equal to ये हमने यहां तक ले लिए। अब यहां पे अगर सिर्फ अल्फा फाइंड आउट करना है तो क्या करना है, tan को उधर शिफ्ट करना है, tan उधर शिफ्ट करेंगे तो वो tan inverse हो जाएगा। तो फाइनली यहां पे हम लास्ट स्टेप लिख लेंगे, therefore alpha is equal to tan inverse of, देखो tan inverse of formula यहां पे तैयार हो जाएगा, Q sine theta divided by P plus Q cos of theta, ठीक है। इस तरह से ये देखिए फार्मूला बन चुका है। हमने क्या किया, सिर्फ tan alpha ऐसा था ना, तो अल्फा हमने यहीं पे रखे, tan को उधर शिफ्ट किए तो tan inverse हो गया, इसका पूरा यहाँ पे tan inverse करना है, तो देखो Q sine theta by P plus Q cos theta, ये हमने फाइनली resultant का एंगल अल्फा, इसका फार्मूला प्रूफ कर लिए। ये फार्मूला आपको अपने नोटबुक में लिखना है और ये प्रूफ का पार्ट है। जब कभी भी एग्जाम में LAW OF PARALLELOGRAM आपको स्टेटमेंट के साथ प्रूफ करने के लिए आएगा तो आपको ये सब कुछ लिखना है। जो हमने आपको स्टेटमेंट बताए थे वो स्टेटमेंट भी लिखना है, डायग्राम भी ड्रॉ करना है, ये सब कुछ लिखना है। सबसे पहले resultant का फार्मूला लिखना है, उसके बाद आपको ये अल्फा का फार्मूला भी वहां मेंशन करना है। इस तरह से ये हमने पूरी तरह से LAW OF PARALLELOGRAM में यूज होने वाले फार्मूलेज यहाँ पे स्टडी कर लिए। चलो अब लास्ट में हम आपको ये बता देते हैं कि ये दोनों फार्मूले से आपको क्या-क्या मिलने वाला है। जब आप LAW OF PARALLELOGRAM के प्रॉब्लम जब आप सॉल्व करोगे तो क्वेश्चन में P का वैल्यू, Q का वैल्यू एंड थीटा का वैल्यू क्वेश्चन में दिया रहेगा, P Q theta दिया रहेगा और क्वेश्चन में लिखा रहेगा फाइंड द resultant और resultant का एंगल। तो resultant it means R find out करना है एंड उसका एंगल माने अल्फा फाइंड आउट करना है। तो resultant फाइंड आउट करने के लिए ये जो फार्मूला आप यूज करोगे, ये फार्मूले से आपको resultant का मैग्नीट्यूड मिल जाएगा। क्या कहा, मैग्नीट्यूड। यहां पे हम आपको लिख के देते हैं कि ये फार्मूले से आपको क्या मिलने वाला है, resultant का मैग्नीट्यूड मिलने वाला है। ओके, इसका मतलब उसका कितना वैल्यू है वो हमें इसके थ्रू मिलने वाला है। और resultant का angle alpha, alpha find out करने से आपको resultant का डायरेक्शन मिल जाएगा। ठीक है, resultant का डायरेक्शन मिल जाएगा। अगर क्वेश्चन में कहीं लिखा है find the magnitude and direction of resultant, तो समझ जाना मैग्नीट्यूड फाइंड आउट करना है it means R, and direction find out करना है it means alpha. ठीक है, उम्मीद करते हैं कि फाइनली LAW OF PARALLELOGRAM आपको पूरी तरह से समझ में आ गया होगा। ये जो कुछ भी यहाँ पे हमने प्रूफ करके दिया है ये सब कुछ आपको अपने नोटबुक में जरूर लिख के रखना चाहिए, ये काफी इंपॉर्टेंट है। इसका ये प्रूफ एग्जाम में आता है तो आपको ये पूरा एज it is ऐसा लिखना है।
ये था LAW OF PARALLELOGRAM का आज का फर्स्ट लेक्चर। इसके आने वाले दिनों में हम इसके नंबर ऑफ प्रॉब्लम सॉल्व करने वाले हैं, तो वो प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए ये फार्मूले जो हमने स्टडी किए हैं ये सभी फार्मूलेज का वहां पे यूज होना है। तो आज के वीडियो में फिलहाल इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में इसके प्रॉब्लम के साथ। Thank you very much.